हलो बच्छा लोग कैसे हो आप सब मैं निकुन जरी वाला एक बार फिर से आप सब का स्वागत करता हूँ आपके अपने लर्णिंग प्लैट्फॉर्म मैगनेडिक साइंस इंसिट्यूट पे जहां पे आपके लिए करा जाता है NCRT Physics and Chemistry Simplified Point-to-Point Line-to-Line साथ में हर एक करेंगे और कॉमेंट में बताएंगे कि आप ये लेक्चर कहां बैटके कौन से सिटी में बैटके देख रहे हो बच्चा लोग आज बारी है current electricity के most awaited topic को सीखने की विचिस किर्चॉफ रूल बच्चों को लगता है कि किर्चॉफ रूल बहुत सिंपल है बट कहीं ना कहीं जब वो problem solve करने जाते हैं तो फस जाते हैं उनका answer गलत हो जाता है और time waste हो जाता है बट आज हम NCRT के हर एक examples को इतने easy way में करेंगे कि exam में अगर वो आता है तो किसी भी घलती के बिना foot of foot आपका पूरा question solve हो जाएगा चले वच्चा लोग जाद बाते ना करते हुए शुरू कर लेते है किर्चॉफ का first rule first rule को हम junction rule भी कहते है या उसको किर्चॉफ current rule भी कहा जाता है अब बिट एक simple सी बात समझो कि अगर current flow हो रहा है steady current flow हो रहा है तो जितना charge कहीं से entry करेगा उतने ही charge को दूसरे end से exit करना ही पड़ेगा simple सी बात है right क्योंकि steady current में charge कहीं पर ठक के बैट नहीं सकता है कि चलो मैं थोड़ा आराम कर लो फिर आगे बढ़ता हूं ऐसा होता नहीं है charge को flow होते ही रहना पड़ेगा तो इससे किर्चॉफ ने एक law बना दिया कि किसी भी junction के अंदर देखो at any junction the sum of current entering the junction is always equal to the sum of current leaving the junction थी कि बिटा इसको हम ना law of conservation of charge से भी समझा शकते है right law of conservation of charge ये पूछा जाता एक एक माक में किर्चॉफ junction rule के पीछे का reason क्या है बच्चा तो आप लिखोगे law of conservation of charge क्योंकि circuit में ना कहीं पर charge produce होने वाला है ना ही charge कहीं पर destroy होने वाला है मतलब किसी भी junction में जितना charge entry करेगा उतने ही charge को exactly exit करना पड़ेगा now what is junction तो बिटा junction मतलब ऐसे point जहां पर दो से तीन वायर एक साथ में मिल रहे हो that is called simply junction ओके देखे आपे बेना दो सरकीट आपके लिए रखे हैं देखे बच्चा यहां पर देखे तो तीन वायर दिख र current अंदर आएंगे उतने ही current junction में से बाहर जाने चाहिए तो यह simply किस ने कहा था बच्चा किल्चॉफ ने कहा था आपने junction rule में चार प्रूफ क्या है बटा प्रूफ यह है कि when currents are steady there is no accumulation of charges at any junction or at any point in the line charge कहीं भी accumulate मतलब जमा नहीं हो सकता है उसको निकल जाना पड़ेगा तीक है does the total current flowing in must be equal to the total current flowing out तो simply अगर mathematical form में लिखना है तो junction के उपर जितना current in है उतना ही current junction के उपर out होना चाहिए है राइट अब देखिए इस question को solve करते हैं आपके लिए क्या दिया है देखे समझया तो यहां से बिटा दो एंपियर current आया और यहां से तीन एंपियर current आया दोनों current अंदर आ रहे है तो दो और तीन मिला के total कितना current अंदर आया पांच एंपियर तो उसी पांच एंपियर क यह लाइन का current अब देखिए बेटा यहां से आया पांच एंपियर इधर कितना current आ रहा है पांच एंपियर यहां से आया एक एंपियर तो इस junction पे कितना current अंदर आया पांच आया और एक पांच और एक कितना हो गया छेंपियर तो उस छेंपियर को यहां से निकलना पड़ चलिए, यहां देखिए, बटा यहां से आया 0.5 Ampere, अंदर आया, उसमें से 0.3 Ampere बहार चला गया, 0.5 ने entry किया, 0.3 ने exit किया, बचा कितना, 0.2, 0.5 में से 0.3 exit कर चुका है, बाकी बचा 0.2 अभी exit करना बाकी है, तो यह line में कितना current होगा, 0.2 Ampere, अब देखें ध्यान स अब यहां से बच्चा आया 0.2 ampere junction B पे उसमें से 0.1 ampere जा चुका है 0.2 entry किया उसमें से 0.1 exit कर लिए अब बच्चा कितना 0.1 तो 0.1 कहां से जाएगा इस line में से जाएगा 0.1 यहां से exit करेगा कि नहीं करेगा 0.2 entry 0.1 0.1 0.2 exit तो इस तरह से simply आपको सिर्फ प्लस माइनस करके देखना है आप चेक करो कि कितना current total अंदर आ रहा है उतना ही current बाहर जाना चाहिए चलिए अब बारी है बेटा सबसे important किर्चॉप लूप रूल की जिसको हम किर्चॉप वॉल्टेज रूल भी कहते है या किर्चॉप सेकंड भी कहते हैं सिंपल सा अगर मैं बता हूं तो किसी भी क्लोज लूप पे total potential difference हमेशा 0 होता है किसी भी क्लोज लूप पे total potential difference हमेशा क्या होता है 0 होता है see this what is written loop rule the algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistors and cells in the loop is always 0 right तो अगर आप प्याहर से लिखना चाहो ना बेटा तो किसी भी close loop में summation of total voltage always remain equal to 0 for what case is close loop close loop के लिए total potential difference पूरे लूप में हमेशा क्या रहता है 0 रहता है okay इसके example समझेंगे हम since electric potential is dependent only on the location of point right potential जो है ना वो सिर्फ point के location पर depend करता है तो अगर एक ऐसा circuit आपको दिया हुआ हुआ है कुछ आपको रेजिस्टर बैटरी वैटरी सब जोड़ा हुआ है just for example अभी हम proper circuit भी लेंगे तो अगर इस point के ऊपर potential है VA तो जब पूरा circuit घूम क्या होगे तो वापस यहां potential क्या हो जाएगा VA ही हो जाएगा मतलब यहां पूरे circuit में जो भी potential का plus minus हुआ है वह कूल मिला कि total क्या हो जाएगा 0 क्योंकि loop में आपको वापस आना same point के ऊपर ही है तो voltage का कोई difference रहने वाला नहीं है ठीक है चलिया let's see this okay since potential is depending only on the location of the point the starting with any point if we come back to the same point the total change must be zero for close loop in a close loop we do come back to the starting point and hence the rule okay open loop होगा मतलब अगर कोई open particular path है circuit का तो वहाँ पर किर्चव कैसे apply करना है वह भी आपको यहां पर सिखा दूगा ठीक है चलिए इसके पीछे का better reason क्या है तो इसके पीछे का reason है law of conservation of energy इस rule के पीछे का reason है law of conservation of energy क्या reason है इसके पीछे का conservation of energy पहले rule में conservation of charge यहां पर conservation of energy चलिए बेटा इसका आपको simple सा trick याद रखना है देगे simple सा trick क्या है आप सारे question सब्सक्राइब कर लोगे तो अगर जहां पर भी रेजिस्टर है बच्चा यह रेजिस्टर है आर उसमें से current जा रहा है आई ठीक है अगेन रेजिस्टर से आर current जा रहा है आई ठीक है अब देखना अब जब भी आप कोई close loop को analysis कर रहे हो तो आप close loop में एक point से चालू करके वापस गुमते गुमते एस यू point के उपर आने वाले हो तो अगर बेटा आप इस तरफ गुमते गुमते जा रहे हो और current भी आपके साथ साथ आ रहा है देखो current इस तरफ आ रहा है और हम भी loop को उसी तरफ analysis करते करते आके जा रहे है तो अगर current और आपकी direction सेम है तो इसका जो voltage होगा न रेजिस्संस का रेजिस्संस का voltage क्या होता है आई इन्टु आर तो अगर current साथ साथ में आता है ना तो वो i i into r क्या करना आपको minus करना है है let चलो अगर आप इस तरफ गुंते-गुंते जा रहे हो बैटा लूक में अगर आप लूक में इस तरफ गुंते-गुंते जा रहे हो इसNigit और current इस तरफ आ रहा है मतलब current अगर आपके सामने आया तो इसका जो potential difference होगा I into R वो क्या करना है प्लस करना है समझे simple rule simple rule समझे अगर current आपके साथ साथ चल रहा है आप जिस तरफ जा रहे हो current भी आपके साथ साथ आ रहा है आपको देखते हैं तो सेल बेटा यह माइनस यह प्लस सपोज यह सेल का EMFAE आपको दिया होता है कोशन में यह माइनस यह प्लस सेल का EMFAE ठीक है बेटा चलिए अगर लूप को analysis करते हम इस तरफ जा रहा है माइनस से प्लस की तरफ तो इसका जो potential difference है कितना EMFAE बेटरी का तो direct voltage ही दिया होता है तो इसका जो वाल्टेज है वो direct क्या करना है plus करना है N typically minus से प्लस प्लस जा रहा हो हो अगर अगर आप loop में minus की तरफ जा रहे हो तो क्या करेंगे हम Bates के बेटरी के वाल्टेज को प्लस करेंगे अगर हम लूप में प्लस से माइनस की तरफ आ रहे हैं तो बैटरी के यह मैंफो क्या करेंगे माइनस करेंगे अगर हम प्लस से माइनस माइनस से प्लस जा रहे हैं तो प्लस ही करना है और अगर हम प्लस से माइनस की तरफ ट्राविल कर रहे हैं तो माइनस ए करना है तो इतनी सिंपल से रूल्स है अचले अब इस रूल के बेस हम सबसे पहले ना एक टेक्सबुक का शोटा सा सरकीट है उसको हम एक बास सॉल करते हैं एक स्लाइड में अड़ कर लेता हूं इंसर्ट न्यू स्लाइड और इस स्लाइड के ऊपर मुझे राना है स्क्रिंशॉट टेक्सबुक के एक पाथ का ठीक कोई भी डाउट हो जाए ठीक है चलो इस तरह आपको लूप दिया हुआ है ठीक है चला आजाओ स्लाइड सोपर वापस सब लोग मेरे साथ साथ रहना चले इस तरह आपको लूप दिया है कलर कौन सा रखो तो दोनों में दिखे इसके पिटी अलो इसमें मुझे हुए हम वही यार उसको यूज करेंगे चलो लेस साथ फॉंप पॉइंट एंगे प्रसे पहले कौन से लूप पे जा रहे हैं एसे एच से डी से सी से बी से ए तो अभी जो लूप हम ले रहे हैं विल स्टार्ट फॉंप पॉइंट ए वहां से हम जाएंगे पॉइंट एच अभी कुछ भी नहीं आ रहे हैं आपको कहा कहा रुकना है आपको रुकना है जहाँ पे रेजिस्ट्न्स आए और जहाँ प्र बैटरी आए कि कि जहां रेजिस्स जए गा वहां फें वॉल्टे जाएगा ईयाbu और जहां बैटरीं यहाँ गल् poles का बैटरीं का फिर टिया होगा ख़ो आपको अपनी तो ब्ली मारनी है कहां पर जहां पर आपको ओल दिखें या रेजिन स्च दिखें अगर उन नहीं इंए तो जलते जाओ आगे चलो अब इधर कुछ भी नहीं है ना बैटरी ना रेजिस्टेंस वह देखो आप यहां पर आए देखो आप इस तरफ ट्रावेल कर रहे हो करन्ट भी उसी तरफ जा रहा है दिख रहे हैं आपको आप इस तरफ ट्रावेल कर रहे हो बच्चा इस जा डाव और और करेंट रहे हैं तो इस तरफ ट्रावेल कर रहे हो न लुस्मा दार आहएगा यहां पर माइनस में क्या माइनस में I into R करंट है I1 रेजिस्टंस से 30 तो यह हो गया माइनस 30 I1 ठीक है पहला टम हो गया चलो आगे बढ़ी अब यहां से अभी कुछ भी नहीं आ रहा है ना रेजिस्टंस ना बैटरी भी देखा जैसे यहां पर आया बैटरी आ रही है अपने किस तरफ जा रहे बचक? तो अपने जा रहे है इस तरफ यह है ना अपने लूप का डिरेक्शन मैं बना दूप पूरा लूप डिरेक्शन इसके अंदर इंदो नो आदा ही बनाया ह exhibits अपने न यहाद शुरू करके ऐसे पूरा आने वाले है यह अपना लूप रहे दीगे चलो बच्छा देखो ध्यान से तो अपने इस तरफ जा रहे हैं यह बैटरी का माइनस यह प्लस अपने कहा किए माइनस से प्लस गे ना माइनस ते प्लस की तरफ गए तो बैटरी में क्या करना है प्लस क्या प्लस डाइरेक्ट बैटरी का वॉल्टेज कितना वॉल्टेज है बैटरी का 45 तो बिटा सेकंड हम क्या करेंगे सिद्धा सिद्धा प्लस कर देंगे 45 वॉल्टेज यहां पर करन्ट मॉल्टिप्लाई मत क कितना करंट होगा आई 3 करंट होगा जो इस तरफ जा रहा है ठीक है चले हम किस तरफ ट्रावल कर रहे हैं हम इस तरफ जा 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 रहे हैं और करंट भी तो हमारे साथ साथ आ रहा है तो करंट साथ में आ रहा आगे बड़े अभी वापस देखो resistance आया हम इस तरफ जा रहे है करंट देखो i3 से तरफ आ रहा है क्या होगा वापस सेम डिरेक्शन में तो माइनस क्या माइनस होगा i3 into 40 तो क्या माइनस होगा यहां पर आपका करंट i3 into resistance 40 चले गुमते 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 वापस a point पर आगे शुरू आत यह से करी थी वापस गुमते गुमते a point पर आगे total क्या हो जाएगा 0 तो यह आपका पहला equation कुछ इस तरह से बन रहा है कि you get minus 30 i1 plus 45 minus i3 minus 40 i3 and that is total equal to 0 okay तो यह मैंने पहला equation बनाया अभी बनाते बटब दूसरा equation ठीक है लेट सी दूसरा equation क्या बनेगा चले कहां स्टार्ट करना है आपको a point से कहां जाना है आपको a point से शुरू करके इस तरफ जाना है जी की तरफ यहां पर arrow मार देता हूं इस पर black arrow करूंगा we'll start from a point और यहा my reference और इस पॉंग है भूम्ते यहां Heiant as administrators स्टार जाना रही है यहां कुछ भी नहीं इयका बैटरी हो जा रहे है दो मैंने ब्लस कर सबसकर बैटरी से yat बसकर ब्लस कहा ब्लस करी मां बॉल्चेश ड़िए बैटरी से मीना है असी में चना करेंगा यहां पर सबसे पहल है i2 current है राइट चलो कितना इसका resistance दिया है वनों अपने इस तरफ जा रहे है current भी से तरफ चल रहा है क्या करेंगे minus क्या minus करेंगे बच्चा i2 into 1 i2r तो यहां पर हम minus करेंगे i2 into 1 चलो आगे बढ़ें अभी कुछ भी नहीं है यहां पर देखो वापस आया resistance अपने उपर जा रहे है i2 current भी उपर ही आ रहा है सेम डाइरेक्शन में minus क्या minus करेंगे i2 into resistance 20 तो आप सेम डाइरेक्शन minus i2 into resistance कितना है 20 20 को इतना संबन क्यों देना है वही bracket में डाल के चलो 20 खत्म आगे जाओ अब मैं इस तरफ जा रहे है minus से plus battery क्या करेंगे plus क्या प्लस करेंगे बैटरी का वाल्टेज कितना है बच्चा 45 अगे बढ़ते हैं देखो वापस आया resistance अपने इस तरफ जा रहे है करेंट भी सी तरफ आ रहा है कितना करेंट है कितना रेजिस्टेंस इस तरफ क्या करेंगे माइनस क्या माइनस करेंगे i3 into 1 चलो आगे बढ़ो वापस रेजिस्टेंस आया अपने इस तरफ जा रहे है i3 current भी इसी तरफ आ रहा है क्या minus करेंगे वापस i3 into 40 same direction में है na current तो minus करेंगे ir so minus क्या होगा वापस i3 into 40 चलो गुमते गुमते a point पे आगे return अगर a point पे आगे तो क्या हो जाएगा वापस total equal to 0 तो देखो यहाँ क्या equation set हुआ यहाँ आपका equation set हुआ 18 minus i2 minus 20 i2 plus 45 minus i3 minus 40 i3 that's equal to 0 तो यह हो गया आपका set equation number 2 तो यह है आपका equation number 1 यह equation number 2 अभी भी आप देखो कि ना यह equation आपका solve नहीं होगा अभी आपके पास 3 variable है कौन कौन से variable है एक i1 भी है एक i2 भी है और एक i3 भी है तो जब भी आपके पास 3 variable होते है आपको हमेशा 3 equation चाहिए होंगे किसरा equation कहा है तो देखो ना किर्चॉफ junction rule तो आपमने यूज़ी नहीं करा भी यहां पर अब ध्यान से देखो हम किर्चॉफ junction rule से एक equation बना लेंगे कैसे बनाएंगे आप ध्यान से समझो बिटा तो यहां से कितना current आ रहा है अंदर आ रहा है i3 current इस में से इस तरफ कितना गया i1 और इस तरफ कितना गया i2 दिख रहा है आपको i3 अंदर आया उस में से उपर की तरफ गया i1 जो आपको line में दिया हुआ है और निच्चे की तरफ गया i2 तो बिटा किर्चॉफ ने क्या कहा आपने junction rule में किर्चॉफ ने अपने junction rule में चिल्ला चिल्ला के सब को कहा है कि जितना current entry करेगा उतना ही current exit करेगा तो entry कितना current किया यहाँ पर i3 एक तो नहीं लिखने नहीं देगा है इस लाइड में चलो entry कितना current किया है i3 और exit कितना current किया i1 प्लस i2 तो लो यह हो गया आपका equation number 3 entry का current i3 exit का current i1 i2 तो यह बन गया आपके तीन equation equation number 1 equation number 2 equation number 3 अब आप तीनों equation को solve करा लो आपको सारे current मिल जाएंगे circuit में कितने currents है basic समझा है किर्चॉफ कैसे apply करना है बिटा यही उसका main है किर्चॉफ का कहां गया यह वाला यही वाला किर्चॉफ का main logic है यह अगर आपको ध्यान में रहेगा तो किर्चॉफ के problem में आपको कुछ भी problem होने वाले नहीं है एक second थोड़ा brightness में set कर ले हूँ सही है understood clear तो यह आपको text book में दिया हुआ था generally कोई करवाता नहीं है बडड़ी कि मैंने आपको सारा equation समझा दिया कैसे बनाना है चालो अब इसके application दीखते है तो मैंने सबसे पहला question कहा है battery of 10 volt a negligible internal resistance is connected across the diagonally opposite corners of a cubical network consisting of 12 ohm resistor each of resistance 1 ohm मतलब एक cubical network है let's make the cubical network है इस तरह से cubical network है you know the shape of cube right इसमें total 12 wires होती है cube में तो इस तरह से cubical network है 12 wire है और हर एक wire पर कितना resistance है 1 ohm का resistance मतलब यहां पर हर एक wire में यह छोटे छोटे आप मान लिजिए 1 ohm के resistance है हर एक wire में ठीक है इस तरह से दीक है मैं चाहूं तो मैं भी आपको सबको shortcut में पढ़ा सकता हूँ है 12 साल से मैं भी physics chemistry पढ़ा रहा हूँ ठीक है shortcut के मामले में तो अपना भी कोई मुकाबला नहीं है बट क्या exam में shortcut मार क्या होगे नहीं ना ठीक है तो इस तरह से 12 resistance है छोटे छोटे और आपने क्या कर रहा है बैटरी कहां कनेक कर रहा है बैटरी कनेक कर रहा है across the diagonally opposite corners of a network diagonally opposite corner मतलब यह एक corner और यह corner इनके बीच में आपने apply कर दिया है एक battery तो इस तरह से आपने एक battery यहां पर लगा दिया है कितने वाल्ट का battery लगा है network and the current along each edge of the cube आपको बताना है कि यह पूरा जो cubical network है उसका एक equivalent resistance क्या बनेगा मतलब पूरे को हटा के अगर एक resistance लगाना है पूरे को हटा के अगर एक single resistance लगाना है तो वो single resistance का value क्या होना चाहिए ताकि वो अकेला उतना current खीचे जो यह सारे आपको यह भी बताना है कि हर एक branch में कितना current है अब आप simply सोचो बेटा जो भी current यहां से आएगा ना वो current यहां पर आके तीन पार्ट में divide होने वाला है equally because पूरा figure symmetric है तो जो भी current यहां से आएगा वो आगे जाके एक दो और तीन पार्ट में divide हो जाएगा और फिर यहां जो current आएगा वो वापस दो पार्ट में divide होगा इस तरह से होगा कि नहीं होगा तो simply चलो पहले current distribution करते है सब उस battery में से current आया i तो i यहां पर तीन पार्ट में equally distribute हो जाएगा because पूरा network symmetric है i by 3, i by 3, i by 3 i by 3 similarly i by 3 भी जब यहां पहुंचा कितना होगा यह भी i by 6 इस तरफ आदा कितना जाएगा i by 6 दो पार्ट में divide होगा यहां पर similarly i by 3 भी जब इधर पहुंचाएगा दो पार्ट में divide होना पड़ेगा i by 6 i by 6 अब देखें entry कितना current किया था i तो exit भी कितना current करेगा i मतलब अगर यहां से i current निकालना है तो यह तीनों रास्तों में से वापस कितना current आना चाहिए i by 3 i by 3 i by 3 तो तीनों i by 3 मिलके वापस कितना बहार चला गया i तो यह हमने इस circuit का current distribution कर लिया NCRT में जो एक्जामबल दिये है उसमें figure में current बना के दिये दिये बड़ एक्जाम में नहीं दिये होते है एक्जाम में आपको कुद current distribution करना होते रहे अब आपको क्या करना है बिटा चलो पहले इसकी कुछ नाम में देता है तो यह आपको हर एक के नाम दे दिये थी कि आगे वाले square को मैंने ABCD ले लिया और पिछे वाले square को मैंने EFGH ले लिया आपको last में सारे current बताना है अब यहां apply करेंगे बच्चा किर्चॉफ को हम shortest path के ऊपर किर्चॉफ apply करेंगे shortest path मतलब battery में से current आया और exit करना है उसको shortest path से तो कोई भी shortest path अगर आगे ने बेटा उसमें तीन line आयेगी कमपल सरी तो किसल लोगए आप यहां पर ऐसे जाएंगी पहले जाना देगाए जाने देगाए ऐसे गए पहले हम पिर यहां से हम चले जाते इस तरफ और यहां से हम चले जाते इस तरफ तो यह जो मैंने मार्क किया न वह पात के ओपर हम किर्चव अप्लाई करने वाले है अब यहां से हम बाहर आ जाएंगे आप कोई भी पात लो उसमें तीनी ब्रांच आएगी अगर आप यहां से ऐसे जाओ ऐसे जाओ तीन ब्रांच आएगी कहीं भी जाओ आप इसमें तीनी कोई भी एक पाथ लेलो एन ना वी स्पेसिफाई अप्लाइंग हाँ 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 है सड़नली हाँ वह को आ गया था मांगने के लिए में को तो दरा दिया एकदम से कि अप्लाइंग के वी एल और चलो कौन से पाथ पर आप के वी अप्लाइ कर रहा आपको बताना है तो इस स्टार्ट फ्रम पॉइंट ए डी एच जी ए डी एच जी फिर बहार आएंगे 10 वल्ट की बैटरी से वापस चले जाएंगे ए पर 10 वल्ट की बैटरी और फिर वापस आ गए ए पर तो इस पात पर हम किर्चाप अपलाई करेंगे चले शुरू करेंगे किर्चाप अपलाई करना ए से शुरू करेंगे अपने ए से डी जा रहे है करंट भी ए से दी की चलिए आगे बढ़ेंगे अब हम इस तरफ जा रहे है करेंट भी उसी तरफ आ रहा है बट करेंट कितना है भी आई बाई 6 हो गया है अब मैंने जो करेंट डिस्ट्रिबूट किया ना स्टार्टिंग में ही बच्चा रइट तो अपने इस तरफ दिख रहा है आपको एरो यह करेंट भी अपने साथ साथ आ रहा है माइनस करेंगे आई बाई 6 इन्टू आर माइनस किया आई बाई 6 इन्टू आर ठीक है चलिए हम उपर जाएंगे करेंट भी देखो वापस हमारे साथ साथ आ रहा है देख रहा है कितना करेंट है अभी आई बाई 3 हम उपर जा रहे है current view पर आ रहा है कितना current है i by 3 resistance के आ है branch का R तो वापस क्या minus करेंगे i by 3 into R वापस minus करेंगे i by 3 into R अब हम निकल चुके बाहर अभी कुछ भी नहीं आ रहे है बैटरी आई देखो minus से plus यह minus होगा battery का यह plus होगा minus से plus battery में जाओगे क्या करेंगे plus क्या plus करेंगे 10 वाल्ट यहां voltage ही plus करना होता है plus 10 चुला गुमते गुमते वापस आगए a point के उपर loop complete हो गया total should be equal to 0 चुला यहां पर simply आप LCM ले लो तो 3, 6, 3 का LCM हो जाएगा 6 यहां 2 आएगा, यहां 1 आएगा, यहां 2 आएगा मैं LCM ले रहा हूँ simply, इतना आपको आएगा 5 by 6 R into I और यह minus sign okay and 10 को साम में ले रो, यह जाएगा minus 10 got it right, तो मुझा यहां से एक equation मिल गया this equation is equal to 5 by 6 IR is equal to 10 call it equation number 1 कितना clear, कितना clear आगे बड़े, चलो now what is equivalent resistance तो बैटा equivalent मतलब इस पूरे को हटा के अगर एक ही resistance लगा दो तो वो अकेला battery में से पूरा current लेना चाहिए जो कि सब मिल के ले रहे मतलब यह जो दो point है आपके A and G point यह A point और यह G point जिसके बीच में अपने पूरा network जोड़ा है उसको हटा के अगर एक single resistance लगा देते है R equivalent तो वो अकेला 10 volt के battery में से पूरा का पूरा I current खीचना चाहिए, then if we call it as equivalent resistance तो इसके लिए मैं simply ohms लो अपलाई कर लो V equal to IR क्योंकि एक की resistance है इसमें कीच आफ़ा काम नहीं है हम simply क्या दिखेंगे 10 volt equal to I into R equivalent so I into R equivalent equal to 10 volt call it equation number 2 so equation number 1 and 2 को करो compare दो number 10-10 तो है ना I, I भी कटो जाएगा simply क्या दिखे रहा है R equivalent equal to 5 by 6 into small r so comparing 1 and 2 comparing equation number 1 and 2 comparing equation number 1 and 2 चलो क्या मिल गया आपको बिटा जब compare करो के तो 10-10 cancel I, I cancel R equivalent क्या हो जाएगा 5 by 6 into R R equivalent हो जाएगा 5 by 6 into small r कितना दिया है हर एक resistance wire का एक ohm दिया हुआ है right we'll put it here 5 by 6 into 1 ohm so ये resistance हो गया आपका equivalent which is equal to 5 by 6 ohm कितना हो गया equivalent resistance हो गया 5 by 6 ohm understood समझाया है कैसे करना है calculate चलो current find कर लेते है current कितना होगा let's put the value of R equivalent here from 2 from 2 we can simply write I into R equivalent कितना है 5 by 6 that is equal to 10 ये 5, 2 से कट हो जाएगा यहाँ पर 6, 2 सा 12 हो जाएगा तो I will be equal to 12 ampere मतलब total current कितना आ रहा है बैटरी में से 12 ampere और अब आप सारे current लिख दूँगे हर एक branch का बैटरी में से current आया 12 ampere ये A, B, A, E, A, D इन सब में current सेम है I by 3, I by 3, I by 3 12 by 3, 12 by 3, 12 by 3 मतलब सब का current हो जाएगा 4, 4 ampere similarly, यहां पे भी FG CG and HG इन सब में भी कितना current है I by 3, मतलब 12 by 3 ये भी कितना हो जाएगा 4 ampere और बाकी जो branch किस बचे आपके I by 6 वाल है which is equal to this one BF, BC EF, EH DC and DH इन सब का current I by 6 है मतलब 2-2 ampere है I 12 ampere आया 12 by 6 कितना होता है इस तरह से आप सारे current at the end mention कर लोगे कर लोगे ना बिटा ठीक है ना current मैंने दे दिया आपको distribution भी बता दिया आपको खाली values रख देना है at the end आप सारे current लिखो कि branch में otherwise आपके mark जाने के chances रहते है understood is that clear मैं आपको ना यह अच्छली यह जब यह जब यह साफटार्टेट अभी भी हूं साफटार्टेट इससा नहीं है बट जब यह मांगने वाले लोग आते हैं ना भी एक ना मतलब लाइक मैं कहूं तो फिफ्टी फिफ़टी फाइव यर्ट के एक अंकल जैसे थे जो पहले मेरे बुले मु जाओ वहाँ बात करो फिर वो चले गया मैं रेकोर्डिंग के लिए अंदर आ गया सड़नली वहापस आये बुले सर कुछ काम दे दो मैं बुला यार कहां सा तुम काम करो पांच-पचास रुपे खाने के दे दो मुझे मेना दिमाग अटा मैंने उनको दस रुपे देके ब उन्हेंने मुझे रोका और उन्हें बोला क्या मुझे वह सीवील अस्पितल के पास छोड़ दो मेरे रास्ते मेरा रास्ते meant आई उनको उनको प्लाया है खाने का भी पैसा नहीं है अभी घर पे सबजी ले के जाना है मुझे अब पता नहीं मैं सबजी ले के ... जाओंगा तो मेरे बच्चे क्या खाएंगे बूखे रह जाएंगे वो अभी सबजी के पैसे कहीं से मांगनें पढ़ेंगे दर उदर से, मतलब उन्होंने मुझे इतना emotional कर दिया, कि मैंने सामने से उनको 100 रुपे दे दिये और उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया कि बगवान तेरा पता करे उस दिन मुझे इतना blessed feel हुआ इतना blessed feel हुआ, मुझे लगा कि वाव मैंने कुछ कितना अच्छा गाम कर दिया बट हुआ क्या करिब दो ढ़ाई मैने के बाद एक अलग रोड के उपर वही अंकल मुझे बापस दिखे इस बार मैं जान बुचके उनके बास गारी लेके गया उनको मैंने गारी पर बिठाया and you know what same story मेरी वाइफ से भी रॉस्पीडल में है यह है वो है उस दिन से न मेरा विश्वा सुट गया मैंने उनको बोला कि मैं चाहूँ ना तो भी आपको पुलिस को दे सकता हूँ यह आप जो सब फ्रॉड कर रहे हो ना बट मैं ऐसा करूँगा नहीं बट आपने मुझे एक सीख दे दी कि किसी के भी किसी भी बातों के उपर भरोसा मत करो कि दुनिया ना तब इस तरह के फ्रॉड से भरा पड़ा है जान रखने आप भी कभी भी चलिए अपने बैक टुदी किर्चाफ लो चलते है वापस अगर मैं आपको फिगर दे दूँ ठीक है तो फिर आपको कुछ काम ही नहीं बचेगा तो मैं आपको फिगर नहीं देने वाला हूँ बट इनके इन शॉट मैं आपको न यहां पे देखें मैं आपको फिगर तो नहीं दूँगा पूरा मैं आपकर एक्चुली फिगर दुरहा सा मुझे भी सर्कृत डॉरा करना पढ़ेगा ना पुरा सर्कृत थोड़ी याद रख सकता हूं मैं भई इसको मैं थोड़ा एक क्या किया मैंने यह कट किया बोलो फागल हूंगा अब पेस का ऑप्शन आ रहा है आ रहा है क्रोप करना था मुझे तो मैं छोड़ा सा ही फिगर इसको बाजू में रखूंगा फिर मैं इसके सर्कीट को बना लूँगा और फिर हम पूरा करन डिस्टिब्यूशन करना सीखेंगे ठीक है कि करन को किस तरह से रिस्टिब्यूट करना है ओके बड़े ध्यान से हम करेंगे वह काम तो पहले मैं बैटरी है जो है दस वॉल्ट का तो बड़ा करना पड़ेगा इसको सॉरी हां तो विर मैं जब किर्चब अपलाई करूंगा आना तो सब मिक्स हो जाएगा कुछड़ा कुछड़ा हो जाएगा इस इस फोर ओम इस बैटरी इस आफ 10 वॉल्ट उसके साथ एक रेजिस्टन से एक ओम का ठीक है यहां से एक सीधा सीधा इस तरह से दिख रहा है दो ओम का रेजिस्टर वहां से इधर एक बैटरी दिख रही है जो बैटरी का वॉल्टेज है पांच वॉल्ट यहां पर इसके नीचे एक और रेजिस्टर है दो ओम का ठीक है और इसको यहां पर हम जोइन कर देंगे ऐसे सही चल रहा है ना हाँ सही चल रहा है चलो और यहां पर फाइनली रेजिस्टर दिया हुआ है हमें चार होंगा यह 10 वाल्ट उपर लिख देता है कोई घरबर नहीं होनी चाहिए आगे जाके चलो अब मुझे इसका कुछ काम नहीं है अब मैं इसको निकाल दूँगा ठीक है पाया कनेक किया हुआ है फट रहता है किर्चो धाल करना है चले है फटाइर अब मैं यहां ngay के लिगा current को x y z symbol से लूँगा पता है क्यों क्योंकि जब से हम छोटे थे न हमको match में equation x y z में ही solve करना सिखाया है अब match में जब equation x y z में आता है ना तो हमारा confidence बर जाता है सर यह तो आता है मैं अगर i1, i2, i3 डूँगा ना तो क्या होगा पता है तो गलती से i2 का 2 अगर अपने बड़ा लिख दिया है तो equation बदल जाएगा अंसर गलत हो जाएगे तो अपने x y z लेंगे सब उस चलो इस branch यह battery में से current निकला x plus में से x current निकला उस x में से इस तरफ गया सपोस y तो किर्चव रूल के accordingly बचा हुआ current कितना होगा x minus y जो इस branch में जाएगा ठीक है ना इस battery में से x current आया उसमें से इधर गया y तो बाकी बचा x minus y इस तरफ जाएगा चलो अब यह y यहाँ पहुचा इधर suppose इस battery में से current निकला z यह जो बैटरी है ना उसमें से कितना current आया z तो इस junction पे इधर से आया y इधर से आया z दोनों मिलके y plus z यहाँ से बहान निकलेगा दोनों मिलके कितना हो गया y plus z जो बहान निकल जाएगा जो तीसरी लाइन बची वहाँ से समझा रहा है सबको ओके चलो अब बिटा यह आया y plus z यहाँ आ गया उसमें से इस ब्रांच का current fix है वो है x वो तो fix ही है ना उसको तो इसी तरफ जाना है बाकी क्या बचा y plus z में से x चला गया इस तरफ बाकी बचा y plus z minus x वो current इस लाइन में होगा do you understand आद मच्छर भी बहुत काट रहे है यहाँ पर thank you malaria समझा आपको current distribution कैसे करा है हमने वापस है but इस बैटरी में से x current इधर गया y इधर बचा x minus y y यहाँ पहुचा इस बैटरी में से आया z y z मिलके यहाँ से निकला y plus z उसमें से x यह ब्रांच में पहले से ही ले लिया ग आएगा so now we have three variables x y and z we require three equations compulsory तो मैं पहला equation बनाओंगा इस लूप पे इसको मैं दे रहा हूँ लूप नमबर वन दूसरा equation में यहाँ लगाऊंगा इस लूप पे लूप नमबर टू और तीसरा equation में यह बाहर बाहर से अप्लाई करूंगा पूरा लूप नमबर त्री तो मैं यह तीन लूप पे किर्चाव अप्लाई करने वालों चलो बड़ा सबसे पहले में अप्लाई करूंगा के वी एल ओन लूप वन लूप पे आजाओ बेड़ा लेस्टार्ट फ्रम डिस पॉइंट या अपने को यह ऐसे गूमना है चलो यहां चलो बच्छा जान से अपने उपर गे रेजिस्संस आया ब्रेक मारा अपने उपर जा रहे है क्या करेंगे आ इंटू आर रेजिस्संस कितना है फोर करन्ट कित है रेजिस्संस 2 करेंट कितना है वाइ फ्लåस जैट क्या करेंगे उसको माइण स्कू कि हम नीचे जा रहा है करेंट भी नीचे आ रहा है minus क्या minus करेंगे x into 1 ठीक्ए क्या minus कर आप मैंने x into 1 ओके, चलो, आगे बढ़ते है बिटा अभी आगे battery minus से plus battery का यह क्या होता है हुमेशा minus और बड़ा क्या होता है plus तो हम जा रहे है बचा minus से plus इधर पहुँचेते हैं अपने minus से plus क्या करेंगे प्लस प्लस क्या करेंगे बैटरी का वाल्टेज वाल्टेज कितना है टैन ठीक है खतम आ गया वापस लूप इस पॉइंट पर आगे तोटल क्या हो जाएगा जीरो समझाया आपको इतना पॉइंट ओके जब भी रेजिस्टन्स आएगा आई यार करना है जब भी बैटरी आएगा सिद्धा बैटरी का वाल्टेज प्लस माइनस करना है अस सिंपल एज अपाइड ओपन दे ब्रैकेट कैरफुली मैजोरिटी बच्चे यह ब्रैकेट ओपन करने में गलतिया कर जाते है और फिक किर्चवाफ आने के बावजब्ब्य उनका अंसर गलग हो जाता है सारे टम को सामने ले लो माइनस X सामने जाएगा X माइनस 2Y, माइनस 4Y, माइनस 6Y सामने जाएगा प्लस 6Y माइनस 2Z सामने जाएगा प्लस 2Z यहां बच गया 10 तो यह हो गया equation number 1 यह रादे को मच्छर पहला loop complete चलो loop 2 पे आजाओ KVL on loop 2 second loop up में यहां पर ऐसे arrow मा रहा है देख रहा है तो यहां जब start करो चलो और इस तरफ जाएंगे नीचे उतरेंगे वापस उपर आएंगे को भी है starting from this side बैटरी आया प्लस 2 माइनस क्या करेंगे माइनस 10 में लिखते जा रहा हूँ यहां पर इज़र आपको loop दिख रहा है दिख रहा है ना मुझे देखने का काम नहीं आप loop को देखो और equation को देखो तो अपने इस तरफ जा रहा है अभी प्लस से माइनस क्या हो गया माइनस 10 वॉल्टेज अपने इस तरफ जा रहा है देखो current सामने भटका हम इस तरफ जा रहा है current कहां आया अब मरा यह मच्छर साला finally हट चलो इस तरफ आए प्लस से माइनस minus 10 अपने इस सरफ जा रहा है current देखो सामने मिला current सामने मिला तो क्या करेंगे plus plus क्या current into resistance i into r क्या हो जाएगा plus one into x one into x चला अभी अपने जा रहे नीचे current भी नीचे आ रहा है क्या करेंगे minus क्या minus करेंगे resistance into current resistance है 2 और current क्या है y plus z minus x चले पौँच गये यहां पर ऊपर जा रहा है अभी अपने उपर जा रहे देखो current सामने आया हम ऐसे जा रहे है क्रण्ट देखो सामने मिल रहा है current करो देखो current सामने मिला तो क्या करना पढ़ेगा आपको plus क्या plus करेंगे current into resistance 4 into x- y current क्रण्ट इनट्ट resistance, अपने ऐसे जा रहे, current सामने है, plus किया, पहुंच गया, वापस इससी point के उपर kill मिला के हो गया, यह 0, समझा रही है बात आपको बच्चा लोग, जम clear हो रहा है सबको, ठीक है, चलो, bracket open करो, minus 10 plus x minus 2y minus 2z plus 2x plus 4x minus 4y is equal to 0, पोई जल्द बाजी करना नहीं, x plus 2x plus 4x, क्या हो गया, 7x, x plus 2x, 3 plus 4, 7x, minus 2y minus 4y, क्या हो गया, minus 6y, minus 2z, minus 10 को सामने जाना दो, क्या हो जाएगा, equal to plus 10, minus 10 गया सामने, इधर हो गया, plus 10, that is equal to equation number 2, यह बना बच्चा आपका second equation, बना के नहीं, बन गया, चलिए, अब बार यह बिटा third equation को बनाने की, third equation आपका loop 3 बाहर बाहर से है, यह loop 2, यह loop 1, चलो, बाहर बाहर का loop ले लो, kv, l on, loop 3, चलो, let's start from गया, बाहर बाहर गुमने आपको, हां, चलो, अपने उपर जा रहे है, current भी उपर आ रहा है, क्या करेंगे, minus, minus क्या, current into resistance 4 into y, चलो, उपर जाओ, उपर जाओ, यहाँ पर है, बैटरी आई, plus से minus, क्या करेंगे, minus 5 volt, आगे ना, ओके, चलो, plus से minus, यह plus, यह minus, अपने निचे जा रहे है, plus से minus, minus 5, इधर आए, इधर आए, अभी कुछ भी नहीं, अपने उपर जा रहे है, देखो, resistance वापस current सामने मिला, अपने ऐसे जा रहे है न, और यह current सामने आ गया, क्या करेंगे, plus, plus क्या करेंगे, current into resistance, resistance क्या है, 4, current क्या है, उसका, x minus y, बोलो, लूप खतम आगे वापस, इस point के ऊपर, कुल मिला के, 0, got it, तो यह हो गया, बेटा, आपका 4x, यह होगा, 4x, minus 4y, minus 4y, minus 8y, minus 5 जाएगा सामने, plus 5, यह हो गया, equation number 3, अब देख बेटा, equation को solve करना पड़ेगा, you have 3 equations and 3 variables, this is your equation number 1, this is your equation number 2, and this is your equation number 3, so now you have 3 equations, 3 variable, अब जो मुझे दिख रहा है, इसको solve करते हैं, कि इस equation में 2 variable x and y, so अगर मैं इन दोनों में से भी z को eliminate करागे, एक xy का equation बना, लो तो फिर वो एक xy equation और यह xy equation solve हो जाएगा, तो मुझे दिख रहा है, देखो, इसमें 2z, इसमें minus 2z है, मैं इन दोनों equation को directly plus कर लेता हूँ, तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, next step बेटा मैं करूँगा, equation number 1 और 2 को plus करूँगा, एक सेकर ना, कुछ ऐसे हिल चल, हिल चल हो रही है, आज class में, तो class इतना बड़ा है ना, कि दिल देहल जाता है, कुछ भी ऐसे आवा जाती है ना, तो, चलो equation 1 और 2 को plus कर देंगे, उससे अपने z को eliminate करेंगे, equation 1 में क्या variable है, बेटा, x plus 6y plus 2z, x plus 6y plus 2z equal to 10, और second equation में, 7x minus 6y minus 2z, 7x minus 6y minus 2z equal to, कितना है वो भी, 10, ओके, दिख रहे हैं आपको, x, 7x minus 6y, चलो, इन दोने equation को plus करो, 2z, 2z cancel, लो, y भी उड़ गया, यहां से तो, तो simply क्या मिल गया, आपको 8x equal to 20, कामें simple हो गया है, तो लो, मैं तो खाली, z को हो जाने की बात कर रहा था, यहां तो y भी उड़ गया, ठीक है, तो x का value कितना आगया, 20 by 8, 20 by 8 means going to be, कितना हो जाएगा, 4 से cut कर हो गया, तो 5 by 2, तो लो, x का value आगया, 5 by 2 ampere, अभी ampere मत देको, just keep it 5 by 2, x आगया, ओके नाव गो for the equation number 3, वहाँ से y मिल जाएगा, 4x minus 8y equal to 5, from 3, third equation है, 4x minus 8y equal to 5 है, 4x minus 8y equal to 5, extra value डाल दो 5 by 2, minus 8y equal to 5, यह जाएगा 20 by 2, ओके, यह जाएगा, आपका 10, 5 इस तरफ आजाएगा, 10 minus 5 equal to 8y, समझे के नहीं, तो यह जाएगा, आपका y equal to 5 by 8, यह जाएगा 5 divided by 8, तो y का भी value आगया, 5 by 8, y का value आगया, 5 by 8, चलो आप z का value, ठीक है, z का value कहाँ से लाएगे, equation number 1 use कर लेते है, 6y plus 2z equal to 10, चलो, x का value 5 by 2, 6 into y का value 5 by 8, plus 2z equal to 10, इसको तो दोड़ा simplify करते है, 3 by 4 हो जाएगा यह, तो यह हो कि आपका, ऐसा हो, तो Kelsey वालों को बहुत easy हो जाता है, solve करना, it's 5 by 2, plus, 5 by 2 plus, 5 by 3 is 15 by 4, plus, plus 2z, is equal to 10, ठीक है, आप लोग भी solve करते हैं, मैंने साथ साथ चले, कितना हो जाएगा, इनका LCM हो जाएगा 4, तो can I write this like 4, और यहाँ पर उपट 2 multiply करना पड़ेगा, यह हो जाएगा 10 plus 15, 25, plus 2z equal to 10, 25 plus 2z equal to 10, तो लोग और simplify करो बिटा, इसको 2z का value आजाना है, आपका 10 minus, 25 by 4, simplify करो, इसको कितना हो जाएगा, 10, 40 minus 25, 15 by 4 और 2 निच्छे जाएगा, यह हो जाएगा आपका 15 by 8, तो यह आगे, आपका 3 variables, x, y, z, जो आप मिली है, आपका final answer क्या है, current in all branches, that is very important, final answer लिखते हैं, current in all branches, अरे branches में current कितना है, वो आपको लिखना है, let me just call this points, A, B, C, D, ठीक है, तो मैंने 4 नाम देदी, A, B, C, D, चलाएगा, पहले मुझे सारे branch के current लिखने पड़ेंगे, तो A से B में कितना current है, Y, दिखरा है, ये branch में कितना current है, सबसे पहला current from A, B branch, that is equal to Y, Y का value कितना आया है, बच्चा, 5 by 8, positive में आया ना, आपका answer, तो आपने जो direction लिया है, वो सही है, कौन सा direction है, A से B, mention करने आपको, from A to B, कई बच्चे ना, यहाँ से question छोड़ दे, तो आपर दो माग उनके चले जाते है, चलो, A भी हो गया, now, B, C, B, C में कितना current है, Y plus Z, तो current in B, C branch is, Y plus Z, Y कितना है, 5 by 8, Z कितना है, 15 by 8, तो यह हो गया, 20 by 8, 20 by 8 का मतलब हो जाएगा, 5 by 2 ampere, किस तरफ था यह arrow, B to C, right, this is from B to C, मैं बहुत बारे किसे सारे questions, आपको solve करवा रहा हूँ है, बहुत detail में, चलो, फिर आ जाओ branch of CD, CD branch, ठीक है, तो CD branch में कितना करने, Y plus Z minus X, Y plus Z minus X, CD branch, राइट, चलो, Y plus Z का value हमारे पास है, राइट लिए, यूस कर लेते हैं, उसको 5 by 2, minus X, X का value कितना है, 5 by 2, मतलब 5 by 2, 5 by 2 कितना हो गया है, 0 ampere हो गया, इसका मतलब यह branch में current है ही नहीं, इस branch को आप निकाल भी दो, तो कोई फरक नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ current है ही नहीं, मतलब यह point और यह point दोनों का voltage सेम है, इसलिए इस branch में current नहीं गया, ऐसे question भी आ सकते हैं, आपको MCQ में, कौनसे branch पे current नहीं जाएगा, कौनसे branch को निकाल दिया जाए, तो कोई problem नहीं होगा, तो जहाँ current नहीं है, वो branch को आप directly उड़ा दे सकते हो, कोई problem होना नहीं है उससे, ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं, CD हो गया ना, अभी आजाओ यह वाले branch के उपर AD, तो AD में है X-Y, so current in branch AD, AD का value कितना है X-Y, X का value है 5 by 2, Y का value है 5 by 8, LCM लोगे तो 8 is the LCM, यहाँ हो जाएगा, 4 से multiply करेंगे 20 minus 5, है ना, होई हो जाएगा, आपका 15 by 8 ampere, positive में आया answer, तो किस तरफे बढ़ता है current, positive answer है, आपने किस तरफे वैरो मारा है, तरफे वैरो मारा है ना, that is equal to X minus, बच गया, यह बचा ना, CA branch, CA branch में कितना current है, X है, current in branch CA, कितना current है, X, और value कितना है उसका, X का value कितना है था, 5 by 2 ampere, किस तरफे from C2, ए, अब last branch बच गया, यह वाला, यह वाला branch, BD branch, right, BD branch का current क्या है, Z है, किस तरफे D to B है, तो current in DB branch is Z, Z का value है 15 by 8 ampere from D to B, तो यह हो गया आपका final answer, इस तरफे से आपको सारे branches के current बताने हैं, अगर मान लिजे, इन केस, किसी branch का current negative हो रहा है, मतलब सबोज हमने इसको solve किया, और हमारा answer negative आया, negative आया उसका मतलब क्या है, कि हमने जो current direction predict किया है, वो direction घलत है, actual direction उसका reverse है, तो अगर इस case में suppose answer negative आया होता, तो मैंने arrow अगर C से D मा रहा है, तो मैं answer क्या लिखता है, D to C बना के लिख देता, क्योंकि current कैसा आया है, negative आया है, तो यह ध्यान रखेंगे आप, बुरो आया समझ में यह question, मैंने अच्छा कासा time लेके आपको यह पूरा question सौल करवाया है, ठीक है, I hope कि आपको कोई doubt होना नहीं चाहिए, चले देखते हैं इसके बाद क्या आ रहा है बच्छे, Now we have wisdom breach, and then one question, then one more question, potential meter तो topic की omit कर दिया गया है, अबी book में से, तो the last topic here is the, okay, let's just check, last topic कौन सा, wisdom breach ही है शायद नहीं टेक्स्ट बूक में, we are blindly following the new textbook, right, so if I see इसके बाद का topic आपका wisdom breach ही है, right, and then after wisdom breach, what do we have next, so wisdom breach के बाद हमारे पास है, चलना, okay, एक example है, 3.7 जो हम solve करेंगे, 4 arms दिये हुआ है, 160, 10, 5, यह भी किछॉफ से solve करना है, अभी आपको इसी class में, okay, and that's the last question, okay, चलिया जाएंगे, wisdom breach solve करतें, what is wisdom breach, so wisdom breach के अंदर, total 4 arms होते है, और वो 4 में से, 3 arms के resistance हम known रखते हैं, 4th unknown resistance हम find कर सकते हैं, तो wisdom breach का simple सा use है, it is used to measure, it is used to measure, unknown resistance, it is used to measure what, unknown resistance, तो इस तरह से बच्चा, wisdom breach में 4 arms होते हैं, यह 4 points ले लिजी आप, इस तरह से, अब एक resistance आपको यहां लगाना है, let's call it resistance R1, एक resistance हम यहां लगाएंगे, let's call it resistance R2, एक resistance हम यहां लगाएंगे, let's call it resistance R3, और एक resistance हम यहां लगाएंगे, let's call it resistance R4, ठीक है, और हमें यहां लगा देनी एक battery, और जो बाकी दो पॉइंट आपके बच्चे उदर आपको लगाना है एक गैलवेनमीटर जो के एक detector का काम करेगा, किसका काम करेगा यह galvanometer, galvanometer काम करेगा as a detector, चलिए, अब क्या होगा वो द्यान से देखना बच्चा, सब्सक्राइब बैटरी में से current आया है I, उसमें सब्सक्राइब इस branch में current गया I1, तो बाकी क्या current होगा I minus I1 जो इस branch में से जाएगा, अब condition क् पता है बच्चा, condition यह है कि यह galvanometer में से जाने वाला current क्या है, 0 है, bridge जब balance होता है, तो वो balance condition of bridge में galvanometer की branch में से कोई भी current जाता नहीं है, this is the simple condition, right, तो आपको क्या करना है, इन चारों में से एक resistance आपको variable रखना है, सब्सक्राइब यह variable resistance है, तो हम क्या करेंगे, जो variable resistance है तो उसकी value change करेंगे, western bridge लगाया होगा या resistance box होगा, right, ओके तो हम एक resistance की value change करेंगे, और ऐसा कुछ set करेंगे value ताकि इसका galvanometer का deflection 0 हो जाए, क्या हो जाए, इसका deflection 0 हो जाए, galvanometer deflection should be 0, जब यह galvanometer का deflection 0 हो जाता है, उस case में आपका bridge balance हो जाता है, और जब bridge balance होता है, तपके condition आपको देखनी है, जान से देखना, तो मतलब यहाँ से i1 current आया, galvanometer में चे तो current जाए नहीं रहा है, because null point आ चुका है, galvanometer deflect नहीं कर रहा है, मतलब वो i1 सिद्धा का सिद्धा इस तरफ आगे बढ़ जाएगा, similarly, यहाँ से भी current आया, i-1 इधर नहीं जाएगा, because इसका deflection zero हो चुका है, तो पूरा current इस तरफ चला जाएगा, i-1 current, तो हम simply लिखेंगे कि in balanced condition of bridge, in balanced condition of bridge, right, what will happen, current flowing from galvanometer is zero, current flowing from galvanometer is zero, galvanometer में से कोई current नहीं जाएगा, चला, simply किर्चाब अपलाएगा करेंगे, एक बार इस छोटे लूप के उपर, और एक बार इस लूप के उपर, right, तो पहले बात करेंगे, kvl on loop 1, start from here, अपने उपर जा रहे, current भी उपर आ रहे, minus i1, r1, चलो, अपने नीचे आ रहे, इसमें जो कुछ current ही नहीं है, तो इसका कोई role नहीं हो जाएगा, current ही नहीं है, तो कुछ भी इधर voltage drop नहीं होगा, इदा चिदा यहां से हम उपर जा रहे, current नीचे आ रहे, हम उपर जा जाएगा, यह हो गया condition number 1, अब second loop पे apply करते चलिए, kvl on loop 2, start from here, इस तरफ जा रहे, current भी उस तरफ आ रहे, क्या हो जाएगा, minus i1, r2, आगे बढ़े, अपने नीचे जा रहे, current उपर आ रहे, क्या हो जाएगा, plus, plus क्या हो जाएगा, i minus i1, r4, अपने नीचे जा रहे, minus i1 into r4, इसमें कोई deflection नहीं है, current ही नहीं है, वापास इस point पे आगे, total equal to 0, i1, r2 को साम में ले लो, plus हो जाएगा, तो you got another equation, i1, r2 equal to i minus, this is i, minus i1 into r4, call it equation number 2, अब simply ही दोनों equation का ratio ले लो, चलो, तो आपका condition आ जाएगा, balance का, taking, 1 by 2, जैसे ही ratio करोगे, i1, i1 कटो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, i1, r1 by r2, i1 minus i3 कटो जाएगा, यहाँ बचेगा, i minus i1 कटो जाएगा, यहाँ बचेगा, r3 by r4, तो यह हो गया, simple सा condition of balancing of bridge, right, मतलब ratio of this two, अब इसको आप ऐसे भी लिख शक्टो, r3 को नीचे ले लो, r1 by r3 equal to r2 by r4, right, मतलब ज galvanometer जोड़ा है ना, उसके एक तरफ के resistance का ratio, और दूसरे तरफ के resistance का ratio, अगर same हो गया, तो इसमें से कोई current जाने वाला नहीं है, जहाँ galvanometer जोड़ा है, उसके एक तरफ के resistance का ratio, और उसके दूसरे तरफ के resistance का ratio, अगर same हो गया, तो galvanometer में से कोई current जाने वाला नहीं है, and और इसकी मदल से बहुत सारे questions आगे जाके solve करने वाले हैं अब ये विस्चन ब्रिज का एक चोटा सा बाई होता है जिसे कहा जाता है इसको कहा जाता है चोटा सा विस्चन ब्रिज का ही what you can say mode है या उसका एक अलग form है जिसे कहा जाता है मीटर ब्रिज मैं थुरा आपको खली आईडिया जे दूंगा मीटर ब्रिज का ठीक है सो मीटर ब्रिज में इस तरह से एक वायर होती है what is it एक वायर है मैटल की दो तरव इस तरह से support होते है मैटल वूड के अपना kind of frame होता है पूरा ठीक है इस तरह से पूरे मैटल के supports है यह उड़ के नहीं है sorry metal के supports राइट these are of metal copper के बने होते है अब यहाँ पर एक copper का wire होगा इस तरह से ठीक है और यहाँ पर आपको एक resistance जोड़ना है let me call it R1 और एक और resistance आपको इस तरह जोड़ना होता है let's call it R2 यहाँ से आपको जोड़ना होता एक यह point से आपको जोड़ना होता एक galvanometer और उसके साथ में रहता है एक jockey जोई इस wire के उपर हम slide करते हैं क्या करते है वायर के उपर हम slide करते है और यहाँ से आपको एक main battery जोड़ना होता है जो इसको operate करवाता है वी वाल्ट का एक battery है इस तरह से ठीक है तो यहाँ पर simply क्या होता है बिटा जो चार resistance है उसमें से दो resistance आपको slide करवाते हैं जोगी को जैसे wire पर आप slide कराएंगे दोनों तरफ के part का resistance vary होगा जितना length ज्यादा होगा उतना resistance ज्यादा होता है तो जैसे आप इस जोगी को slide कराएंगे यह resistances change होंगे अपने आप तो उससे आपका galvanometer जब null point आ जाएगा zero deflection आ जाएगा तब आपको reading ले सब्सक्राइब के जिरो deflection में इस तलव लेंथ है L1 और इस तलव लेंथ है आपका L2 तोटल अगर 100 दिया है तो 100-L1 it depends question में क्या दिया हुआ है तो very simple way आपका लिक्षक्त हो इनल condition R1 by L1 is equal to R2 by L2 तो इसकी मजद से आप एक अगर unknown resistance है तो उसको find कर सकते हो यह दोनों में से एक आपका unknown होता है एक unknown होता है तो आप इस तरह से gap meter bridge को use करके unknown resistance find कर सकते हो right समझाए आपको meter bridge क्या है तो charge resistance में से दो resistance R1 R2 है बाकी दो resistance का काम कौन कर रहा है यह wire के दोनों तरफ के part कर रहे है तो simply balance condition में क्या लिकेंगे R1 by L1 is equal to R2 by L2 and just simplify करेंगे तो जो एक unknown resistance है वो आपको मिल जाएगा समझे बच्चे clear एक ऐसे करना है इसको चलो अब इसका एक बहुत मस problem करते है इस class का last problem ऐसे भी lecture बढ़ा हो गया है एक घंटे दो मिनिट का lecture हो चुका है फिर क्या करेंगे बिटा किर्चोफ को question से proper ही करने पड़ेंगे आपको आप अगर भगा भगा के करोगे देखो यह question पहले था meter bridge का था फिर potentiometer था यह सारे topic इनों निकाल दिया भी anyways मैं एक छोटा सा lecture बना दूँगा potentiometer के ऊपर पांत-दस मिनिट का क्योंकि entrance के लिए potentiometer is one of the important topic तो मैं पांत-दस मिनिट में दो-तिन question आपको करा दूँगा potentiometer के चले आजाए बिटा तो four arms of a western bridge have the following resistances AB 100 BC 10 में एक बर इसके points देख लेता हूँ ABCD कहां पर है कोई गलती नहीं हो जाए let me just check the points where are the ABCD ABCD ठीक है अब इसकी जरूरत नहीं हमें ABCD याद रखना पिटा सब लोग मेरे साथ साथ था okay so here we have the points A का है भाई ओ ओ ओ और भाई where it is यह रहा चलो point A point B point C and point D चलो कहां कॉंसे resistance है वो चेक करो AB में 100 ohm connect है यहां पर इधार है 100 ohm रेजिस्टर चलो BC में connected है 10 ohm बदब यहां पर है 10 ohm फिर CD में connected है 5 ohm बदब यहां पर और डीए में connected है 60 ohm डीए में कितना connected है 60 ohm अग गैलवनो मिटर और 15 ohm resistance is connected across BD मतलब यह BD के अक्रोस आपने गैलवनो मिटर जोड़ा है जिसका खुद का resistance कितना दिया है 15 ohm बदब इन शॉट यहां पर एक 15 ohm का resistor है जो गैलवनो मिटर है आपका जो 15 ohm का resistor है ठीक है ओके calculate the current through the galvanometer when a potential difference of 10 volt is maintained across AC तो A और C के across आपने कितना वाल्ट का बैटरी अपलाई करा है 10 वाल्ट का आपको बताना है यह गैलवनो मिटर की branch में से current कितना जा रहा होगा this is what you need to answer now listen listen breathe तो दिख रहा है बट क्या bridge balance है पहले वो चेक करो तो galvanometer के एक तरफ का ratio है 100 by 60 मतलब 10 by 6 और galvanometer के दूसरे तरफ का ratio है 10 by 5 bridge balance नहीं है right तो हम यहां simply लिखेंगे के here 100 by 60 is not equal to 10 by 5 that means this bridge is not balanced अगर bridge balance नहीं है मतलब galvanometer में से current जाएगा hence current will flow through galvanometer current will flow through galvanometer कितना current जाएगा वही आपको find करना है ठीक है तो पहले current distribution करते है बच्चा let's say battery में से current आया x अपने वापाद x y z में ही काम करेंगे ठीक है यहां से current आया x उस x में से suppose यहां गया y तो बागे क्या बचा होगा obviously x minus y वो गया इस तरफ x यहां से आया इस तरफ गया y इस तरफ गया x minus y चलएग जैसे y current यहां पर आया let's say इस तरफ गया z अपने को यह z ही find करना है y current में से इस तरफ z गया तो बचा कितना होगा y minus z तो इस तरफ जाएगा अब यहां से नीचे आया z current यहां से कितना नीचे आ रहा है X-Y ठीक है तो X-Y और Z दोनों मिलके इस ब्रांच में कितना करंट हो गया X-Y प्लस Z इधर से आया X-Y इधर से आया Z दोनों मिलके हो गया X-Y प्लस Z तो इस ब्रांच में से आया देखो इधर से आया Y-Z और यह ब्रांच में से कितना आ रहा है एक्स माइनस वाई प्लस जेट देखो दोनों मिलके वापस वाई वाई कट जेट जेट कट बचा कॉन एक्स एक्स आया बाहर अंदर सरकीट पूरी सही है क्योंकि अप मैंने पहले एक्स करण्ट दी बाहर निकाला था ना को लो करन डिस्ट्रिबूशन आया समझ में एक्स वाई जेट कैसे किया बैटरी में से आया एक्स करण्ट इस ब्रांच में गया वाई इसमें गया एक्स माइनस वाई y में से इस तरफ गया z बाकी बचा y-z यहां पर इधर से आया z इधर से आया x-y दोनों मिलके हो गया x-y प्लस z ठीक है और यहां से total current वापस कितना बहार निकल गया x चलो let's simplify this कितने variable है तीन variable है x भी variable y भी variable z भी variable वापस तीन equation में काम करना पढ़ेगा अपना target है z अपने को find करना है ठीक है चलो पहला loop यह ले लूँगा दूसरा loop मैं यह ले लूँगा और तीसरा मुझे बाहर बाहर का एक loop लेना पढ़ेगा ठीक है चलो आज यह सब से पहले लिखेंगे kv l on loop 1 अब इस तरह से भी लिख शक्ति हो है आपको ज़रूरी नहीं कि आप इसे point लिखो a b d a अब सिप्रिल लिख शक्ति हो loop 1 चलो start from किया बच्चा सब लोग मेरे साथ साथ हम उपर जा रहे है current उपर जा रहा है माइनस हो जाएगा current इन्टू resistance 100 इन्टू y current y है resistance 100 है तो 100 इन्टू y क्या हो जाएगा minus because हम उपर current भी उपर हम नीचे जा रहे है अभी तो current भी नीचे आ रहा है तो वापस होगा minus क्या minus होगा current इन्टू resistance 15 इन्टू z समझे के नई 15 इन्टू z चलो अभी हम इस तरफ जा रहे है देखो current अब सामने आया current इस तरफ आ रहा है हम ऐसे जा रहे है लूप खतम करने के लिए सामने आया तो क्या करेंगे plus plus क्या करेंगे 16 इन्टू x minus y गुमते गुमते वापस एप पॉइंट पर आगे total हो गया 0 तो यह बन गया बच्चा आपका equation number 1 यह 15 लिखाया है 16 नहीं सुन मैं इसको लेट्स ओपन दे ब्रैकेट वेरी केरफुली ठीक है चलो आगे देखते हैं तो कितना बच्चा बोलो x आपका 60x y कितना आया 160 minus 160y और z क्या है minus 15z that is equal to 0 कुछ common निकलेगा इसमें से obviously 5 common निकलेगा नहीं निकालोगे तो भी चलेगा let's keep it as it is 5 common नहीं निकालना है ठीक है चले आगे बड़े बच्चा let's see what next we are going to get पहला loop हो गया पहला equation हो गया अब आजाओ बेटा loop 2 kvl on loop 2 okay let's start from b point यहरा आपना loop 2 ऐसा है start from b point अपने नीचे जा रहा है current भी नीचे आ रहा है क्या हो जाएगा यहापर बेटा मिरे को यह खठ रहा है मैं पहले इसको proper बना लेता हूँ ठीक है चलो यहाँ जे प्र्राठ करो फ़ीड़ा अपने नीचे आ रहे है current भी नीचे आ रहे है क्या लगेगा minus minus क्या 10 into y minus z minus 10 into y minus z चलो अपने नीचे जा रहे है current उपर आ रहा है क्या लगेगा plus प्लस क्या resistance इंटू करंट, क्या है 5, करंट क्या है x-y प्लस z, समझे के नहीं, अपने इधर से नीचे जा रहा है, है c से d, और करंट उपर आ रहा है d to c, तो क्या होगा प्लस क्या होगा current इंटू resistance, जान रखना, चले अब से हम उपर जा रहे है करंट नीचे आ रहे है वापस क्या होगा प्लस क्या प्लस होगा 15 इंटु जेड प्लस 15 इंटु जेड इक्वल टु जेरो लेस्ट ओपन दे ब्रैकेट केर्फुल्य आम डलिंग यू अगें अगें कि मैंने बहुत बच्चों को देखा इसमें आम आए एक वाला 5x y के कितना आट आँए माइनस 10y-5y-15y-z कितना है 10 प्लस 5 15 प्लस 15 30z that's equal to 0 quality equation number 2 दो equation बने चलो third equation बिटा मैं यहां लिख रहा हूँ equation number 3 kv alone loop 3 नए पेच पे जाओंगा तो फिर वापस वार बार इसको change करना पड़ेगा चलना बाई kv alone loop 3 चलो बिटा loop 3 हां जन्स है बाहर बाहर का loop है अपने उपर जा रहे है यह पूरा loop बाहर का अपने उपर जा रहे है करंट भी उपर आ रहे है minus क्या करेंगे हंडेट इंटू by बी-पॉइंट पहुचे अपने नीचे जा रहे है, current भी नीचे आ रहे है, क्या करेंगे, minus 10 into Y minus Z, current into resistance, अपने नीचे जा रहे है, अभी कुछ भी नहीं आ रहे है, battery आया, minus से plus क्या हो जाएगा, plus 10, minus से plus की तरफ अपने जा रहे है, आगे इस तरफ जा रहे है, minus से plus, plus 10, वा equation को solve करने की same equation में लिखुँँगा कोई नया नहीं लिखने वाला हूँ minus 100 y minus 10 into y minus z plus 10 equal to 0. चलो let's open the bracket carefully again ठीक है यह होगे आपका minus 100 y minus 10 y हो जाएगा minus 110 y minus 100 y minus 10 y minus 110 y minus minus plus 10 z plus 10 equal to 0 तो यह होगे आपका equation number 3 अब अपने को find क्या करना है अपने को find करना है what is the current through the galvanometer अब इता galvanometer का current क्या है z है अब देखो इस equation में already y और z है तो अगर मैं इन दोनों में से x को उड़ा दू अगर इन दोनों equation में से x को उड़ा के एक और equation y z का बना लू तो तो सरा जाएगा answer अपना equation solve हो जाएंगे z मिल जाएगा वही करो equation 1,2 में से z को eliminate करो इधर 60 है इधर 5 है मैं इस equation को 12 से multiply करके इसमें minus कर दूँ हो जाएगा so हम क्या करेंगे eliminating x from eliminating x from equation number 2 and 1 तो देखो पहला equation तो simple ही दिख रहा है आपको क्या दिख रहा है पहला equation 60x minus 160y minus 15z plus है minus है plus है 60x minus 160y minus 15z is equal to 0 और मैं दूसरे equation को 12 से multiply करूँगा तो 12 into 5 12 into 5 60x then 12 into 15 180 y minus में then 12 into 30 360 is equal to 0 is it right 12 से multiply करो 12,5,6 12 into 15 होता है 180 and 12 into 30 होता है 360z दरिना मत जो भी आया calculate चलो इसको क्या करेंगे minus plus minus 60x हो गया cancel चलो ये क्या बच्छा आप ज्यान चे देखना plus 180 minus 160 that is plus 20y minus 360 minus 15 minus 360 minus 15 हो जाएगा minus 375z तो देखो मुझे equation में क्या मिला बेटा मुझे equation में ऐसा मिला यहां से कि y equal to 375 by z divided by 20 y equal to 375 by 20z मिला के नहीं call it equation number 4 अब इस 4 को जाके substitute कर दो बेटा 3 में आपका आंसर आ जाएगा put 4 in 3 put 4 in 3 so what was the equation number 3 what was the equation number 3 minus 110y plus 10z minus 110y plus 10z plus 10 equal to 0 I'll simply put value of y here 375 by 20 110 यह हो गया 375 by 20 z मैंने y को substitute कर दिया यहां पे plus 10z 10 को साम में ले लो minus 10 carefully इसको इसको इस सिंप्लिफाई करो कोई जल्दबाजी मत करना कोई जल्दबाजी है भी नहीं वैसे भी तो यह हो जाएगा आपका 375 into 11 by 2 minus sign के साथ है ओके what will it be let's see ऐसा यहाँ मैंने पूरे लेक्चर में Kelsey खोली नहीं थी बट अभी खोल लेता हूँ चलो क्या करना है आपको देखो 375 into 11 by 2 375 into 11 divide by 2 कितना आया 2062 आया minus में उसमें आपको plus 10 करना है ठीक है plus 10 कर ले यह term आपका minus है उसमें आपको करना है plus 10 हो गया plus 10z तो z कितना आ गया आपका 2052.5z अब इसको निचे डिवाइड कर दो 10 के यह आ रहा है आपका देखो कितना आ रहा है यह value था आपका 20 बूल भी गया मैं what was it 2052.5z ठीक है negative sign के साथ this was negative 2052.5z is equal to minus 10 तो इसको निचे डिवाइड कर दो 10 divided by 2052.5 कितना आएगा बता हूँ let's check it क्या आपका आ रहा है बच्चा 10 divided by 2052.5 and your answer is 0.00487 0.00487 अगर step proper करोगे तो you are never going to make any mistake in these questions यह रहा है आपका 0.00487 ampere 4.87 milli ampere this is the value of z और यही आपका z ही galvanometer का current तक किस तरफ जा रहा है यह current देखो ता आपने arrow किस तरफ माना दा जा बी तू डी जान रखना है तो galvanometer में 4.7 87 ampere milli ampere current जा रहा है तो direction from B to D तो इस तरह से आप यह question को बना सकते हो solve कर सकते हो by applying Kirchhoff's voltage rule ओके बच्चा I hope आपको text book के दोनों question crystal clear हो चुके होंगे calculation के साथ जादा होशियार बनने जाओगे ऐसा calculation में तो गलती करोगे basics को चिपके रहोगे 2 minute जादा लगेंगे बड़ answer सही आएगा right क्यूकि इसमें risk लेना अगर एक भी गलती बीच में हो गई कहीं पे भी plus minus sign अगर गलत होता है तो possibly नहीं है कि आप आगे जाके इस question को वापस correction करके संभाल पाओ आपको वापस पूरा ही गिनना पड़ेगा ठीके बच्चा चले दो यहाँ पे आपका current electricity पूरा complete होता है अगले class में बेटा मैं आपको potential meter का एक छोटा सा idea देने वाला हूँ simple सा मैं आपको question कराऊंगा potential meter का but that will be in the next class और उसके बाद हम करेंगे current electricity का NCRT access size I hope आपको सारे किर्चाफ question समझ में आ गये होंगे चले अगले class तक टाटा बाई-बाई see you जुड़े रहे पढ़ते रहे